नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो में पढ़ाने जा रहा हूं SUPERFICIALLY का यूज। SUPERFICIALLY मतलब होता क्या है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया यूज है ये। यहाँ पर देख रहे हैं SUPERFICIALLY. SUPERFICIALLY का मतलब होता है ऊपर ऊपर से। जैसे आप बोलते हैं यार वह मुझसे ऊपर ऊपर से बात करते हैं, लेकिन अंदर से वो बड़ा ही मुझसे नफरत करता है, बड़ी ही बड़ी ही वो मुझसे नफरत करती है। जैसे मैं बोली यार बस वो ऊपर ऊपर से ही मुझसे प्यार करते हैं। जैसे मैं बोलूँ कुछ टीचर बस ऊपर ऊपर से ही पढ़ाते हैं भाई, अंदर से नहीं पढ़ाते हैं, इस तरीके से। तो यहाँ पर यूज है SUPERFICIALLY को। देखिए यहाँ पे sentence, she gets angry superficially, from within she loves me a lot. वह ऊपर ऊपर से गुस्सा करती है, तो आप बोलेंगे she gets angry SUPERFICIALLY, वह ऊपर ऊपर से गुस्सा करती है, फ्रॉम विद इन, परंतु अंदर से she loves me a lot, वह मुझसे बहुत प्यार करती है, परंतु अंदर से वह मुझसे बहुत प्यार करती है। ऐसे यूज करेंगे आप SUPERFICIALLY का यूज। जैसे एक और सेंटेंस देखते हैं यहाँ पे, ही लव्स यू SUPERFICIALLY, वह तुमसे ऊपर ऊपर से प्यार करता है। जैसे आपको बोला वह तुमसे ऊपर ऊपर से प्यार करता है, बस भाई दिल से प्यार नहीं करता वो तुम्हें, तो अब आपको कहना है ही लव्स यू SUPERFICIALLY. अगला sentence, you teach superficially, you know nothing, तुम ऊपर ऊपर से पढ़ाते हो, तुम्हें कुछ आता जाता नहीं है। तो आप कह सकते हैं भैया कि यू टीच SUPERFICIALLY. मैं बोलूँ कि सम टीचर्स टीच SUPERFICIALLY, कुछ टीचर ऊपर ऊपर से पढ़ाते हैं, है ना, इस तरीके से यूज करेंगे। यू हैव सुपरफिशियल, सुपरफिशियल का मतलब होता है क्या है? अब यहाँ पे ये एक एडजेक्टिव के रूप में यूज हो रहा है और वो एडवर्ब के रूप में यूज हो रहा था SUPERFICIALLY, और यहाँ पर यह है कि you have superficial knowledge of English, आपको english की ऊपरी जानकारी है। जब आपको बोलना है आपको english की ऊपरी जानकारी है, तो उसे बोलेंगे आप you have superficial knowledge of English, यानी सुपरफिशियल का मतलब है ऊपर से, यानी ऊपरी जानकारी, ऐसे करके यूज करेंगे आप। जैसे यहाँ पे दिस इज सुपरफिशियल लव, ये ऊपरी प्यार है भैया, ये ऊपर ऊपर से प्यार है, अंदर से कोई प्यार प्यार नहीं। तो इस तरीके से यूज करेंगे आप यहाँ पर सुपरफिशियल। तो सुपरफिशियल का आप इस तरह यूज करें, जैसे कि आप कह सकते हैं दिस इज सुपरफिशियल एंगर, ये ऊपरी गुस्सा है, अंदर से गुस्सा उस्सा नहीं है। इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं यहाँ पर सुपरफिशियल का। तो ऐसी english सीखने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Khatushyamenglishwala.
English वाला।
Thanks for watching my video everybody, bye bye.
Bye bye.